सो हेलो वेलकम बाक टू दे टॉक्सिक मार्वल यूट्यूब चैनल जिसमें बात करते हैं मार्वल और डीसी से रिलेटेड तो आज हम बात करने जा रहें थॉल लाव इंटरनेर के एंडिंग और उसका कुछ कंफरमेशन के बारे में और हाँ वीडियो शुरू करने से पेले को सब्सक्राइब कर लीजें तकि मेरी नहीं आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए तो चलिए बिना देरी करें वीडियो शुरू करते हैं तो इंडिंग शुरू होती ही वहां से जहां थौर माइटी थौर गौर और वैरकनी चारो ठकर हार जात और फिर वह पावरफुल होने बात गोर के साथ एक फाइट और लड़ता है और फाइनली गोर हार जाता है और इन सब के बीच में माइटी थौर फिर से जैन फॉस्टर बन जाती है क्योंकि वह अपना हैमर थौर को दे देती है तो मतलब कि माइटी थौर का सफर यहीं तक मारवल में मतलब जैन फोस्टर तो रहेगी लेकिन माइटी थौर नहीं रहेगी और इससे सुनकर ऐसा नहीं लग रहा है कि मारवल ने फैंस का मीम कुछ जादा ही सीरियस ले लिया और इस बर यह शायद थौर को रिप्लेस नहीं कर रहे है यह तो अच्छी बात है वैसे औ तो कन्फरमेशन यह है कि इस मूवी में जो हमें जीवस बताया गया है ओलंपी किंग वो मर जाएगा हाँ हरक्यूलिस बेटाई ही है जीवस का और एक चीज और भी कन्फरम हुई है जिससे सुनकर काफी सारे फैंस को तो शोग लग गया है कि इस मूवी में ना तो टाइम लोगा और नहीं मल्टिवर्स का कोई जबेला हाँ तो अब बात करते हैं मूवी की अर्ली स्क्रीनिंग की तो इस मूवी को रिलीज होने के लिए स्रिफ चार दिन पड़े हैं और ऐसा बोला जा रहा है कि यह मूवी मल्टिवर्स ऑप मेंने से भी अच्छी रहेगी और इस इसलिए अगर आप यह वीडियो मूवी रिलीज होने के बात देख रहे हो तो मुझे जरूर बता देना कि मेरी एंडिंग सही हुई या नहीं और यार मुझे टिकेट का भी बता दो क्योंकि मुझे टिकेट मिल नहीं रहे मेरे शहर में तो यार बस आज के लिए इतना ही व मिलतें अगली वीडियो में